नमस्कार दोस्तों आप सीके चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये खुबसूरत सा बॉर्डर डिजाइन लाए हूँ देखिए ये दूनु तरफ से एक जैसा ही बुनता है देखिए सामने से ये ऐसा दिखाय दे रहा है और पीछे से ऐसा दूनु तरफ से ये एक ही जैसा दिखाय देता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है बिंगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्रस कर लें वीडियो अच्छी लगे तो कृपिया इसे लाइक करें और मैंने 35 फंदे डाले हैं 32 और 3 फंदा एक्स्टा 32 प्लस 3 35 तो चलिए फ्रैंस हम इसे बनाते हैं तो पहले हम 3 फंदा उल्टा बुनेंगे एक दो तीन पहले हमने 3 फंदा उल्टा बुना फिर उन दूसरी ओर करेंगे और चौथे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे तो इन ही चार फंदो को हमें पूरी सलाई में दोराना है उन अपनी ओर करेंगे तीन फंदा उल्टा बुनेंगे एक दो तीन उन दूसरी ओर चौथा फंदा स्लिप करना है फिर उन अपनी ओर तीन फंदा उल्टा एक दो तीन उन दूसरी ओर चौथा फंदा हमें ऐसे परल वाइस लाई जालना है और स्लिप कर लेना है इस फंदे को हमें बुनना नहीं है बिना बुने सरका लेना है फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा उल्टा बनेंगे एक, दो, तीन उन दूसरी ओर, चौथा फंदा स्लिप करना है उन अपनी ओर, एक, दो, तीन उन दूसरी ओर, चौथा फंदा स्लिप करना है उन अपनी ओर, एक, दो, तीन उन दूसरी और चौथा फंदा स्लिप करना है तो इन ही चार फंदो को बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे लास्ट में तीन फंदे बचेंगे तो इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे तो इस तरह ये हमारा पहला लाइन कम्प्लीट होता है अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में और ये डिजाइन का दूसरा लाइन है तो पहला फंदा हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और करेंगे और दूसरे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे इसे हमें बुनना नहीं है बिना बुने सरकारे ना है अब उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन उन दूसरी और चौथे फंदे को स्लिप करना है तो दो फंदा को छोड़के और फिर हमारा चार फंदे का पैटर्न शुरू हो जा रहा है उन अपनी और तीन फंदा उल्टा एक, दो, तीन, उन दूसरी और अगला फंदा स्लिप करना है उन अपनी और, तीन फंदा उल्टा, उन दूसरी और, चौता फंदा स्लिप करना है इन ही चार फंदों को दूराते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट करेंगे चार फंदे का और दो लाइन का ये खुबसूरत सा डिजाइन है डिजाइन दोनों तरफ से एक जैसा ही दिखाए देता है और बनाना बहुत ही आसान है, बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकता है तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है इसे आप as a border भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डिजाइन के तोर पे भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे फंदे डाल कर सीधे इस डिजाइन को बना सकते हैं फुल में डालिये, ये बहुत ही अच्छा लएगा या फिर इसे आप पूर्टी बना सकते हैं जैकेट में डालिए ये बहुत ही अच्छा लेगा तो फ्रांस डिजाइन आपके सामने है आशा है पसंदाया होगा तो प्लीज लाइक, शेयर और सबस्क्राइब थैंक्स फार वाचिंग